चलिए बच्चों, तो देखिए अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। तो इसमें देखो क्या है, tick the correct answer in the following. Area of a sector of angle P in degree of a circle with radius R is. Basically क्या है क्वेश्चन में ध्यान से अगर देखो तो ये फॉर्मूला पूछ रहा है हमसे कि हमें एरिया ऑफ Sector का फॉर्मूला बताना है, इसके रूप में क्या होगा जब हमारा एंगल P हो और रेडियस उसकी कैपिटल R हो। अब देखो बचकाने वाला क्वेश्चन है, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, ठीक है, कुछ भी नहीं है, इतने सारे हमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं ऑलरेडी। आपको पता होना चाहिए एरिया ऑफ Sector क्या होता है। देखो क्योंकि हम जानते हैं बेटा, ठीक है, हम अच्छे से जानते हैं एरिया ऑफ Sector क्या होता है। देखो बहुत सारे प्रश्न कर चुके हैं हम। एरिया ऑफ Sector होता है बेटा क्या, theta upon three sixty pi r square, है ना, यही होता है theta upon three sixty pi r square. अब यहाँ पे हमें देखो थीटा बराबर क्या दे रखा है, पी दे रखा है, और आर बराबर क्या दे रखा है, कैपिटल आर दे रखा है। अब यही वैल्यू रख दो यहाँ पे, ये वैल्यू रख दो तो थीटा की जगह क्या रख दें, P upon three sixty into pi, pi तो पाई रहेगा, आर की जगह क्या दे रखा है, कैपिटल आर स्क्वायर, ठीक है, तो P upon three sixty pi r square हो जाएगा। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, यही आपका क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे क्या होगा। तो ये कौन सा ऑप्शन है बेटा, ऑप्शन देख लो, P upon three sixty pi r square, यानी कि option number second, option number second आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। क्लियर आप सबको ये क्वेश्चन? ठीक है बेटा, क्लियर है ना यहाँ तक, कोई दिक्कत, कोई डाउट? सिंपल सा क्वेश्चन था, बस टिक करना था। ये एक नंबर में क्वेश्चन आ सकता है, ऐसा पूछा जा सकता है, बस आंसर बताइए आपको, एज ए ऑब्जेक्टिव भी आ सकता है, ठीक है, क्लियर।